Hello friends, welcome to all EDUCATE ACADEMY. इस भाग में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अविनाश कुमार। आज हम लोग बात करने वाले हैं, बिहार में फिर से एक बहाली आई है एक्साइज सब इंस्पेक्टर का। इसमें 2018 की भर्ती, इसका Eligibility Criteria क्या होगा, इसका फॉर्म रजिस्ट्रेशन कब से कब चलेंगे, इसमें भर्ती कितनी है, इसका हाइट कितना है, इसका syllabus क्या होगा, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। इसके में फी कितने, हाइट कितने चाहिए, फिजिकल कितने होंगे, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। इस वीडियो को शुरू से अंत तक आप देखते रहें। यदि आपको वीडियो पसंद आता है लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, उनको भी इस चीज़ के बारे में जानकारी मिल सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका ऑफिशियल वेबसाइट व ऑफिशियल जानकारी आपको आज शाम तक ला आ जाएंगे, ठीक है। आज शाम तक ला आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट एक्टिवेट हो जाएगा इसका लिंक, और जाकर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो एक्साइज सब इंस्पेक्टर की बहाली है, जिसमें Last Date जो है रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है 22/5/2018 मंगलवार से। कल से ही रजिस्ट्रेशन आपको स्टार्ट हो जाएंगे यहाँ पर। और आवेदन पत्र की अंतिम तिथि जो है 30/6/2018 को, 30 जून 2018 को अंतिम तिथि है। 30 जून तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इस एक्साइज सब इंस्पेक्टर का जो वेतननामा होगा तिरानवे सौ से लेकर चौंतीस हजार आठ सौ, ग्रेड पे जो होंगे बयालीस सौ के ग्रेड पे पर आपको वेतन बनेंगे। और इसमें रिक्ति की संख्या है टोटल 126 और इन पदों पर इसका नोटिफिकेशन नंबर है 2/2018। अब आते हैं बेसिक जानकारी। इसमें पहला होगा इसमें लिखित परीक्षा। तो लिखित परीक्षा में जिस तरह से आपने बिहार एसआई के आपने एग्जाम दे रखा है तो उसी तरह से पैटर्न होंगे, उसी पर पैटर्न पर फॉलो किया जाएगा एग्जाम। पेपर 1 होगा प्रारंभिक एग्जाम, पेपर 2 होंगे मुख्य एग्जाम और मेधा सूची। यहाँ पर सिर्फ करंट और जनरल अवेयरनेस से पूछ-, पूछे जाएंगे। जनरल अवेयरनेस में सारे सेक्शन आ जाते हैं, polity, history, geography, Indian geography से Indian history, Indian geography, Indian economy, ये सारे सेक्शन आपको मजबूत करने होंगे, अर्थशास्त्र मजबूत करने होंगे, बिहार से रिलेटेड प्रश्न देखने होंगे और भी बहुत सारे चीज जो भी आपने बिहार एसआई के लिए किया था उसी तरह से आपको यहाँ पर भी करना होगा सारी जन, ठीक है। मुख्य परीक्षा में आपको 2 घंटे 200 अंकों को होंगे, यहाँ पर भी 200 अंक होगा, 30% मिनिमम कम से कम अंक लाना होगा, 30% से कम अंक लाते हैं वैसे ही डिस्क्वालिफाई हो जाएंगे आप। और इसका रिजल्ट 20 गुना दिया जाएगा, 20 गुना सफल अभ्यर्थी को यहाँ पर रिजल्ट दिए जाएंगे। और यहाँ पर।
अब पेपर टू का भी वही है, 200 अंक का एग्जाम होगा, 100 प्रश्न पत्र होंगे, दो घंटा समय दिया जाएगा, नेगेटिव मार्किंग 0.2 है। आपको यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग एक बट पाँच गलत करने पर एक अंक काट लिए जाएंगे और एक सही करने पर आपको दो अंक दिए जाएंगे, ठीक है। अब आते हैं आगे, मुख्य परीक्षा में भी आपको वही चीज करना है, Indian history, polity, geography, Indian economy, Bihar से रिलेटेड प्रश्न, करंट अफेयर्स और जितने भी रिलेटेड है सारे चीज आपको इस वीडियो आपको देखना होगा, ठीक है। नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, गणित और गणित और मानसिक योग्यता परीक्षा यानी रीजनिंग भी आपको यहाँ पर पूछे जाएंगे, ठीक है। इसमें टोटल समय दो घंटे दिए जाएंगे और इसका रिजल्ट जो है छह गुना दिया जाएगा, जो पोस्ट है उससे छह गुना रिजल्ट दिए जाएंगे। मेधा सूची तैयार किए जाएंगे। अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थियों को मेधा सूची तैयार किया जाएगा, जिसमें दसवीं बोर्ड के प्रमाण पत्र, उल्लेखित नाम, अंग्रेजी वर्णमाला क्रम के आधारित किया जाएगा। यदि अंक बराबर आ जाते हैं किसी दो अभ्यर्थी या तीन अभ्यर्थी को, उसमें टेंथ पर जो उल्लेखित नाम है अंग्रेजी का वर्णमाला है उसके अकॉर्डिंग किए जाएंगे, या यहाँ पर जिनका एज ज़्यादा होगा उसके अकॉर्डिंग किए जाएंगे। यदि दो लोग बराबर अंक पाते हैं तो दो से ज़्यादा लोग पाते हैं तो उस स्थिति में अल्फाबेटिकल जो आपको टेंथ नाम है उसके अकॉर्डिंग किए जाएंगे। मुख्य परीक्षा के आधार पर तैयार किए जाने वाले अंतिम मेधा सूची के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों को न्यूनतम अर्हता तैंतीस पॉइंट पाँच प्रतिशत है और फोर्टी प्रतिशत होगी। अब आते हैं शैक्षणिक योग्यता के ऊपर। शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर अभ्यर्थी के एक एक दो हज़ार अठारह या उससे पूर्व किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक किसी भी सब्जेक्ट में आप किए हो तो राज्य सरकार की मान्यता योग्यता समकक्ष उत्तीर्ण हो तो आप इस फॉर्म को रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, किसी भी सब्जेक्ट से हो, ठीक है। एज जो है बीस से पैंतीस साल, ठीक है। पिछड़े वर्ग के लिए, ओबीसी के लिए बीस से चालीस साल, आरक्षित समान कोटि के लिए, समान कोटि पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की महिलाओं के लिए 20 से 40 वर्ष, जो महिला हैं उनके लिए 20 से 40 वर्ष, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं महिलाओं के लिए 20 से 42 वर्ष तक उम्र है, बहुत लंबा एज है, तो आप इस फॉर्म को डाल सकते हैं। आरक्षण यहाँ पर जो है अन्य पिछड़े वर्ग के, यहाँ पर आरक्षण के ऊपर नहीं बात करना है। अब आते हैं हाइट। हाइट जो है आपका न्यूनतम एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, जो सामान्य वर्ग और पिछड़ा वर्ग या पिछड़े वर्ग के पुरुष हैं, यानी ओबीसी एंड एबीसी, ये दोनों लोग हैं, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर चाहिए। जिनके अनुसूचित जनजाति या जन जाति या जनजाति, उनके लिए 160 सेंटीमीटर चाहिए और सभी वर्ग के महिलाओं के लिए 160 सेंटीमीटर न्यूनतम चाहिए और 48 किग्रा वेट होनी चाहिए, ये मिनिमम वेट होनी चाहिए। आरक्षित समान पुरुष के लिए इक्यासी सेंटीमीटर नॉर्मल होनी चाहिए, छियासी सेंटीमीटर एक्सटेंड करके यानी फुलाकर, और महिलाओं को ये नहीं करना। अनुसूचित जनजाति और जाति के लिए सेवेंटी नाइन और एटी फोर होनी चाहिए, पाँच सेंटीमीटर एक्स्ट्रा फूलना चाहिए। शारीरिक दक्षता परीक्षा, सबसे पहले दौड़ लिए जाएंगे, छः मिनट को आपका समय दिए जाएंगे, छः मिनट से अधिक समय लेने वाले असफल हो जाएंगे। एक किलोमीटर की दौड़ होगी महिलाओं के लिए और यहाँ पर एक मील की दौड़ होगी पुरुषों के लिए, इनको भी छः मिनट समय दिए जाएंगे, एक छः मिनट से ज़्यादा समय लेने पर यहाँ असफल घोषित कर दिया। उच्च कूद जो होंगे चार मीटर का होगा, चार फुट का होगा सॉरी, और महिलाओं के लिए तीन फुट को होंगे, सभी को दो चांस दिए जाएंगे। और पुरुषों के लिए बारह फुट के होंगे लॉन्ग लंबी कूद, और महिलाओं के लिए होगा नौ फुट, और पुरुषों के लिए यहाँ पर गोला फेंक सोलह पाउंड का और महिलाओं के लिए बारह पाउंड का न्यूनतम सोलह फुट फेंकनी होगी, सोलह फुट का, और न्यूनतम महिलाओं के लिए दस फुट फेंकना होगा। अब ये रहा वैकेंसी डिटेल। इसमें अनुसूचित जाति पुरुष के लिए बारह सीट है, अनुसूचित जाति महिला के लिए आठ सीट है, अनुसूचित जनजाति पुरुष और महिला के लिए एक सीट है, अनुसूचित जनजाति महिला के लिए कोई सीट नहीं है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए तेरह सीट है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग महिला के लिए दस सीट है, पिछड़ा वर्ग पुरुष और महिला के लिए दस सीट है, पिछड़ा वर्ग महिला के लिए पाँच सीट है, आरक्षित महिला के लिए तीन परसेंट दिए गए हैं, चार सीट है, और सामान्य वर्ग के आरक्षित पुरुष एवं महिला के लिए बयालीस सीट है, पुरुष और महिला दोनों के लिए बयालीस सीट है। तो यहाँ पर बयालीस में से पैंतीस परसेंट आप महिलाओं के लिए निकाल लें और जो बचे सीट वो पुरुषों के लिए। सामान्य वर्ग अनारक्षित, ठीक है, और महिलाओं के लिए इक्कीस सीट है, टोटल एक सौ छब्बीस है। अब इसमें से बयालीस सीट इनका है, इक्कीस सीट महिलाओं के समान वर्ग के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। अब आते हैं कोई विशेष जानकारी। फी आपको आवेदन पत्र बाईस पाँच दो हज़ार अठारह से आपको करना है तीस जून तक। बीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट जो Bihar BPSC B I H dot N I C dot in पर जाकर आपको फीस सात सौ रुपया लगेंगे। जो सामान्य वर्ग हो, महिलाएं अभ्यर्थी, ऑनलाइन आवेदन पत्र का मूल्य सात सौ रुपया होगा, सामान्य वर्ग या पिछड़ा वर्ग, OBC, EBC category and general category. जो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति है उनके लिए पुरुष एवं महिला अभ्यर्थी के लिए चार सौ रुपया फी निर्धारित किए गए हैं। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के आवश्यक निर्देश वो बेसिक जानकारी है। आपका जो नाम हो, होना चाहिए टेंथ के बेसिस पर जो टेंथ में नाम है वही नाम आपको डालना होगा। राष्ट्रीयता आपको भारतीय होनी चाहिए और मोबाइल क्रमांक आपको जो अभी यूज़ कर रहे हैं सही मोबाइल नंबर आप डालेंगे, क्योंकि सारी जानकारी आपको मोबाइल नंबर पर ही दी जाएगी। ईमेल आईडी आपको सही देना होगा। ईमेल आईडी सारी जानकारी आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर या किसी न्यूज़पेपर के माध्यम से ही मिलेगा। आपका एडमिट कार्ड ऑफिशियल वेबसाइट।
मैसेज के थ्रू या ईमेल के थ्रू आपके पास आएंगे। हम्म। यहाँ पर एज हम लोगों ने बात कर लिया है कितना मिनिमम मैक्सिमम एज है, वही एज है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ भुगतान फी कितना है ये भी आप लोग देख सकते हैं, मैंने बता ही दिया। पंजीकरण रद्द, यदि एक से अधिक आप रजिस्ट्रेशन कर देते हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिए जाएंगे। आवेदन पर के निर्देश, ये डॉक्यूमेंट के बारे में जानकारी है, आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इस चीज़ की सारी जानकारी आप ले सकते हैं, ठीक है। जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारी थी इस वीडियो में हमने आप सभी को दे दिया। और इससे रिगार्डिंग कुछ भी प्रश्न पूछना चाहते हैं आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आया लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और कुछ भी आप पूछना चाहते हैं आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।